नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. आज से कुछ दिन पहले जब भारत ने राइस एक्सपोर्ट पर बैन लगाया था, सभी राइस एक्सपोर्ट नहीं मगर जो नॉन बासमती वैरायटी है उनके एक्सपोर्ट पर बैन लगाया था, उसके बाद मैंने आपको ये बताया था कि इवेंचुअली आप नोटिस करोगे कि UN या फिर कोई और इंटरनेशनल बॉडी india को कहेगी कि देखिए हमको चावल चाहिए होंगे, नहीं तो ग्लोबल हंगर लगातार बढ़ती रहेगी। वेल, इस पर रिपोर्ट्स अब पब्लिश होनी स्टार्ट हो चुकी है। हाल ही में UN की जो बॉडी है world food programme, इन्होंने ये कहा है कि जी 2 लाख टन हमको चावल चाहिए होंगे भारत से, नहीं तो प्रॉब्लम बहुत ही ज़रा बढ़ जाएगी। यहाँ पर आप देख पाओगे world food programme taps India for 2 lakh tonne of rice as global hunger worsens. दुनिया भर में हंगर की जो सिचुएशन है खराब होती जा रही है, क्योंकि मैं वैसे आपको बताऊंगा रिसेंटली काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसकी वजह से जो ग्रेन यूक्रेन से आता था वो भी रुक गया, उसके अलावा बाकी कंट्रीज जो है वो भी बहुत ज़्यादा कम खाना एक्सपोर्ट कर रही हैं। तो इवेंचुअली देखिए india पे रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, जो बहुत गरीब देश है उनको हमें खाना खिलाना होगा, हम बेसिकली दुनिया के अन्नदाता होंगे। तो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि world food programme है क्या, इनको india की हेल्प क्यों चाहिए होगी, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हर घर तिरंगा कैंपेन, ये आजकल काफ़ी न्यूज़ में है, आपको बताना है कि ये ऑर्गेनाइज कराया जाएगा कब से लेकर कब तक। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के अंत में। ना सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में ये आएगा कि 2 लाख टन चावल कम नहीं होते, बहुत ही ज़रा बड़ी क्वांटिटी होती है, तो world food programme आखिर है कौन, ये करते क्या है? देखिए world food programme जैसे मैंने आपको बताया एक UN की एजेंसी है, हेडक्वार्टर्स आपको इनके मिलेंगे इटली की राजधानी रोम में। और 2020 में ना इन्होंने इतना अच्छा काम किया, देखिए ओवर the years दुनिया भर में जहां भी खाने की कमी होती है, भुखमरी बिल्कुल फैली होती है, लोग मरने की कगार पे होते हैं, वहां पर world food programme ने कई बार जिंदगियां बचाई हैं। इसलिए 2020 में जो नोबेल पीस प्राइज है वो world food programme को दिया गया था। और I am sure आपने काफी बार सुना होगा कि india अफगानिस्तान को गेहूं भेजता है। ना india ना कभी भी अफगानिस्तान को डायरेक्टली गेहूं नहीं भेजता। हम लोग क्या करते हैं, काफ़ी बार हम देते हैं गेहूं world food programme को और उसके बाद वो लोग अफगानिस्तान में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ये गेहूं अफगानिस्तान में फैमिलीज या फिर इनके इंस्टीट्यूशंस को। और यहाँ पे आप देख पाओगे world food programme का जो अफगानिस्तान विंग है, इन्होंने रिसेंटली ये ट्वीट करी है 3 जुलाई 2023 को। ये यहाँ पर कह रहे हैं wheat donated by government of India to World Food Programme arrived in Herat. यहाँ पे आप देख पाओगे जो सारा गेहूं है ना, ये जो world food programme distribute कर रहा है, ये सब india से आया है। हमने काफ़ी बार कभी पचास हज़ार मैट्रिक टन, कभी दस हज़ार मैट्रिक टन, उसके अलावा वेरियस तरीके से अफगानिस्तान को कंट्रीब्यूट किया है। तो world food programme को पता है india बड़े दिल वाला देश है। india के टैक्स पेयर के पैसे से ना दुनिया भर में कई जो नीडी मतलब गरीब लोग थे जो हंगर फेस कर रहे थे, उनका पेट भरा गया है। तो देखो, जब india जो दुनिया का सबसे बड़ा चावल का एक्सपोर्टर था, जब हमने चावल एक्सपोर्ट करने बंद कर दिए तो काफ़ी जगह कहा गया था कि india के इस मूव से ग्लोबल फूड क्राइसिस खड़ा हो सकता है, क्योंकि india का रोल ही इंटरनेशनल मार्केट में इतना ज़्यादा बड़ा है। और कई रिपोर्ट्स भी पब्लिश हुई हैं वियतनाम में और जगह कि इन कंट्रीज़ को तो बहुत ही ज़रा गहरा झटका लगेगा india के राइस एक्सपोर्ट बैन से। ना यहाँ पर आप देख पाओगे इनका जो वियतनाम का मीडिया है, यहाँ पे ये लोग कह रहे हैं कि जो मेजर राइस इंपोर्टर्स हैं जैसे कि Bangladesh, Nepal, Philippines, Malaysia, Singapore, ये तो ग्रेटली अफेक्ट होंगे india के राइस एक्सपोर्ट बैन से। मगर इनके अलावा मिडल ईस्ट में बहुत सारे देश हैं। मिडल ईस्ट आपको पता होगा एक ह्यूमंगस रीजन है, मिडल ईस्ट में बहुत सारे देश हैं। उसके अलावा इन्होंने स्पेसिफिकली कहा है कि अफ्रीका में भी मिलियंस हैं जो india के चावल के एक्सपोर्ट्स पर डिपेंड करते थे, तो इन सब कंट्रीज को भी कहीं ना कहीं से हेल्प चाहिए होगी। ना ऐसा नहीं है कि world food programme India से फ्री में चावल लेकर यहाँ पे बांट देगा। world food programme कोशिश ये करेगा जो बिल्कुल एक्सट्रीमली नीडी लोग हैं, जिनको बिल्कुल चावल चाहिए और बिना सप्लाईज के वो भूख के मारे मर सकते हैं, सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन world food programme कर सकता है। ऐसा नहीं है कि सीधा you know लोगों का जो ग्रोसरी स्टोर है जहाँ पे लोगों के पास और भी बहुत सारी ऑप्शन है खाना खाने की, वहाँ पर जाएगा ये चावल। मोस्टली जो बहुत ज़्यादा गरीब रीजन है दुनिया के, वहाँ पर यह चावल भेजा जाएगा। और ऐसा नहीं है कि world food programme सिर्फ india से ही ये चावल मांगेगा। इवेंचुअली देखो क्या है कि जो भी कंट्रीज रिस्ट्रिक्शंस लगाएगा, अभी बताया जा रहा है कि india के राइस एक्सपोर्ट बैन के बाद ना एक डोमिनो इफेक्ट देखा जाएगा। प्राइमरली बात चल रही है कि थाईलैंड, यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल है, थाईलैंड और वियतनाम का भी बताया जा रहा है कि ये भी मोस्ट प्रोबेबली चावल के एक्सपोर्ट्स को लेकर रिस्ट्रिक्शंस लगाने वाले हैं। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे ये है दुनिया के सबसे बड़े चावल के एक्सपोर्टर, india बैन लगा चुका है। थाईलैंड और वियतनाम ने और अगर बैन लगा दिया तो इससे ग्लोबल मार्केट को एक बड़ा झटका लगने वाला है। ऑलरेडी आप देख पाओगे ये प्राइस चार्ट है चावल का। ये आपको याद होगा 2008 का टाइम है जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, उस वक्त चावल के दाम, गेहूं के दाम बिल्कुल आसमान छू रहे थे। तो तब से लेकर आप अब 2023 में ही देख रहे हो कि इतना एक बड़ा स्पाइक आ रहा है चावलों के दाम पर। और अगर मान लीजिए भगवान ना करे कुछ और ग्लोबल प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, जैसे कि एल नीनो और ज़रा ख़राब हो जाता है, कई रीजन में बारिश सही तरीके से आती नहीं है, खेती नहीं हो पाती, तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये जो टावर है ये आराम से 800 का मार्क छू सकता है। 800 डॉलर्स पर टन चावल का प्राइस जा सकता है। It can very much happen. अब फाइनली आपका एक क्वेश्चन ये भी आएगा कि world food programme को क्या india को चावल देने ही होंगे अगर ये हमसे मांगते हैं, जो रिपोर्ट्स कह रही है कि मांगे इन्होंने। वेल, नहीं, आप देखिए world food programme प्राइमरली डोनेशंस पे ही काम करता है। World food programme is entirely funded by voluntary donations. तो इनको पैसा, उसके अलावा अनाज, ये डोनेशंस में दिया जाता है और उसके बाद ये दुनिया भर में इसको बांट देते हैं। तो india यहाँ पर मना भी कर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि उन्होंने अगर चावल मांग लिए तो हमको देने ही होंगे। तो ये टॉपिक देखिए अभी काफ़ी न्यूज़ में रहेगा, ये भी पॉसिबिलिटी है। अगेन अभी कुछ इस पर कंफर्मेशन आई नहीं है, मगर पॉसिबिलिटी है कि india कंट्री बेसिस पर भी डोनेशन करे चावल की। It can very much happen. India इसके लिए कैंपेन स्टार्ट कर सकता है। A lot of things can happen. उससे रिलेटेड कुछ और डेवलपमेंट्स आती हैं तो आपके लिए मैं अलग से वीडियो उसके लिए ले आऊँगा। ना फाइनली वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि हर घर तिरंगा जो कैंपेन है ये कब से कब तक चलेगा। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, तेरह से लेकर पंद्रह अगस्त तक। यहाँ पर आप देख पाएंगे इस कैंपेन के अंडर लोगों को प्रोत्साहित किया जा रहा है कि वो एक सेल्फी खींचे india के फ्लैग के साथ और उसको फिर अपलोड करे हर घर तिरंगा वेबसाइट पर। और हाँ, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, unacademy ने एक मैसिव स्केल एक्टिवेट कर दी है पंद्रह अगस्त के लिए। तो अभी ये क्या होगा, तेरह अगस्त से लेकर सोलह अगस्त तक unacademy के जो upsc कोर्सेज हैं इनके प्राइस गिर दिए जा चुके हैं। There has been a huge price drop. तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा Link. लेट्स से अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अगर आपके पास अभी टाइम है दो तीन साल का, आप आराम से कुछ साल वेट करके upsc एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं unacademy का कॉम्बो कोर्स। यहाँ पे इस कोर्स में आपके upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी करवाई जाएगी विद unacademy क्वालिटी कोर्सेज। और सिंस आप आइकॉनिक कॉम्बो परचेज करेंगे, यहाँ पे आपको एक मेंटर भी मिलेगा जो इंश्योर करेगा कि इस कोर्स को खरीद के आप बैठ ना जाएं, इस कोर्स को आप प्रॉपरली फॉलो भी करें विद डिसिप्लिन। तो जो 36 मंथ का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। प्राइसेस काफी गिर चुके हैं, you will get a lot of discount, so use the code P D ten and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.